Hello and welcome to my YouTube channel Asset Guide. OneLife account को एक्सेस करते समय और उसमें लॉगिन करते समय अगर आपको यूज़र डज नॉट एग्जिस्ट का एरर आ रहा है तो इसका मतलब है आपकी प्रोफाइल को नए इकोसिस्टम के सर्वर पर अपडेट नहीं किया गया है। ऐसी कंडीशन में आपको अपने OneLife अकाउंट के लिए एक टिकट क्रिएट करना होगा। टिकट क्रिएट करने के लिए आप one ecosystem dot E U की वेबसाइट पर जाएंगे, वहां से OneLife के नीचे जो हेल्प का ऑप्शन रहता है वहां पर क्लिक करेंगे और आपको एक फॉर्म मिलेगा जो आपको भरना होगा, जिसमें आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आपका मैसेज और आपकी OneLife अकाउंट से रिलेटेड सारी जानकारी देनी होगी। जब आप अपनी सारी जानकारी को फिल कर लेंगे उसके बाद आपको अपना जो प्रोफाइल अकाउंट है उसे जब आप सारी डिटेल भर लेंगे तो आपको अपने फॉर्म को सबमिट करना होगा। सबमिट करने के साथ ही आपका जो टिकट है वो क्रिएट कर दिया जाएगा और इससे रिलेटेड आपको एक कंफर्मेशन ईमेल मिलेगा जिसमें बताया जाएगा कि हमें आपका ईमेल रिसीव हो गया है, हमारी टेक्निकल टीम इसको एनालिसिस करेगी और जल्द ही आपको वापस रिप्लाई करेगी। तो ये इस सारे प्रोसेस को होने में लगभग तीन से पाँच दिन का समय लग सकता है और आपके पास OneLife की तरफ से एक ईमेल आएगा जिसमें बताया जाएगा कि आपके अकाउंट के साथ क्या प्रॉब्लम है और आपसे फर्दर स्टेप लेने के लिए कहा जाएगा। अगर आपके अकाउंट में ईमेल आईडी को चेंज करना होगा या फिर कुछ दूसरा कारण है तो तब आपको तीस यूरो की फीस देनी होगी जिसकी डिटेल आपको दी जाएगी। आप चाहें तो थर्टी यूरो का पेमेंट बैंक के थ्रू भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और चाहें तो आप थर्टी यूरो का पेमेंट बिटकॉइन के माध्यम से भी कंपनी को पे कर सकते हैं। आप जिस प्रोसेस को भी फॉलो करेंगे उसकी ही डिटेल आपको मिल जाएगी। ये सब करने के बाद लगभग पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपका जो OneLife अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा और आप उसमें लॉगिन कर सकते हैं। ये काफ़ी यूज़र की कमेंट्स हमारे पास लगातार आ रही थी कि हमारा जो OneLife अकाउंट है वो ओपन नहीं हो रहा है, उसके लिए क्या करना होगा, उसके मतलब क्या प्रोसेस रहेगा। तो उसका प्रोसेस बस यही है, आपको सपोर्ट में क्लिक कांटेक्ट करना होगा। कांटेक्ट करने के बाद आपको हेल्प बटन पर क्लिक करके एक टिकट क्रिएट करना होगा और उसकी सारी जानकारी आपको देनी होगी अपने अकाउंट की। तब आपके अकाउंट से संबंधित क्या इशू हैं वो आपको ईमेल के थ्रू नोटिफाई किया जाएगा और आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो ये थी विशेष जानकारी यूज़र डज नॉट एग्जिस्ट से संबंधित। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर इससे संबंधित कुछ और जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। कभी-कभी यूज़र की कमेंट को यूट्यूब के ऑटोमेटिक सिस्टम के द्वारा फिल्टर कर दिया जाता है और हमारे पास कमेंट नहीं पहुंचती, तो जब तक आपको आपकी कमेंट का आंसर नहीं मिल जाता आप बार-बार कमेंट कर सकते हैं और अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के कोई हेजिटेशन की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं और आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा।